वेलकुम टो रोशी हायत किचिन असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज मैं बनाने जा रही हूं बच्चों का बहुत ज्यादा फेवरेट चीज जो की है सेंडविच आज मैं तीन दरह के सेंडविच बनाऊंगे जो की बहुत ही मज़दार होते और यह सबको बहुत पसंद आते है तो चलिए इस वे सेंडविच को बनाना हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बैने एक बोल ले लिया है और इसमें हम डालें आदा कप मैंने यहां पर चॉप गाजा ले ली है और इसको अठी से वाष करने के बार्दे मैंने बारीग चॉप कर लिया था इसके साथ ही आद डालेंगे नमक नमक आप अपनी टेस्ट की अकॉर्डिंग ही हैट कीजिए कुछ फ्लेवर के लिए डालेंगे हम एक छोटा चमच डालेंगे औरिगोनों का अगर आपके पास औरिगोनों नहीं है तो आप यहां पर इटैलियन सिजनिंग का भी यूज कर सकते हैं यह सिंपल क इसका पॉर्टर डाल के भी इसको बना सकते हैं अब इसमें डालेंगे हम मयोनीज तो तक्रीबन 6-7 बड़े चमच मैंने यहां पर मयोनीज का यूज किया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अगर आपको लगे किसी स्टेज पर मयोनीज थोड़ी सी कम है आपका ज सबसे पहले हम बनाते हैं यहां पर वेज मयों सेंड्वीच इसके लिए मैंने यहां पर चार ब्रेट स्लाइसिस ले लिए हैं और इसके जो एजिस है ना इसको हम कट कर देंगे इस तरह से कट करने से जह हम इसके सैंड्विच बनाएंगे न तो यह बहुत ही अच्छे बनते हैं और एकदम मार्किट स्टाइल सैंड्विच बनके हमारे तैयार होते हैं तो इसी तरह से हम इसके जो सारे ब्रेट के सिलाइसिस है इसके सारे हम अलग कर देंगे और इसको अब इस slices को आप जो इसके edges हैं इसको आप फेकिएगा नहीं इसको आप किसी भी curry में यूज कर सकते हैं इसके bread crumbs बनाकर या इसको नाश्टे की जो भी recipe बनती है उसमें यूज कर सकते हैं अब इसके slices की उपर हम लगा देंगे थोड़ा सा butter को हम apply कर देंगे ऐसा करने से bread हमारे जो हम इसमें feeling भरेंगे एक दम से soft बनेंगे तो ब्रेट स्लाइसे मैंने इस तरह से butter को apply कर दिया है और अच्छे amount में अब इसमें हमने स्टफिंग को अच्छे से फैला दिया है और जो बागी कर जो स्लाइसे बचे थे ना उसको हम इस तरह से कवर कर देंगे और यह बन गए हमारे वेज में सेंडवीच देखा आपने इसको बनाना कितना आसाना है आप चाहिए तो बच्चों को इसी तरह से सर्फ कर दीजिए लेकिन आप मैं इसको थोड़ा सा कट कर दोती हूँ थोड़ा सा प्रसेटेबल हम इसको बना देंगे जिस तरह से मार्केट में मिलते हैं बिलकुर उसी तरह से और यह देखिए बन गए ना हमारे बिलकुर सेकेंड़ों में बनने वाले वेज में सेंडवीच एक दब क्रीम में और बनाते हैं दूसरे सेंडवीच जो कि है गिरल्ड मेयो सेंडवीच इसके लिए भी मैंने यहां पर चार ब्रेट की स्लाइसेस ले लिए हैं लेकिन इस सेंडवीच में हमें इसको एजिस होते हैं उसको कट नहीं करना पड़ता है सिंपली इसके ऊपर हम बटर को अप प्रेट करिया और इसके चारओ स्लाइसेस पर हम बटर को अपलाई कर देंगे और इसके बाद इसमें हम भड्टेंगे जो हमनेowej बैसकी सेंडवीच की फिलिंग बनाई थी उसको हम छेंवीच करना पीम पर चाबलते जैसे कि बच्चों को बहुत पसंद होती है और यह खाने में भी बहुत मज़दार और बनाने में भी बहुत आसान अब जो ब्रेट स्लाइसिस रखा हुआ था ना उसको हम इस तरह से कवर कर देंगे और यह देखिए बनके तयार हो गया लेकिन ठहरे ठहरे अब यह तयार नह है तो आप यहां पर उसका यूज़ भी कर सकते हैं तो देखिए इस तरह से मैंने इसको ब्रेड के ऊपर बटर लगा दिया था और उपर के साइट पे इसको हम बटर अप्लाई कर देंगे बहुत कमी अमांट में इसको बटर को अप्लाई कर देंगे अगर आप चाहें तो ग्रिल होने में हमें वक्त लगेगा दो से तीर मिनट का और यह देखिए तीर मिनट के बाद मैंने इसको चेक किये और यह बहुत ही जबरदस्त हमारे ग्रिल मेयो सेंडविच बनके तयार हो गई है बिलकुल मार्केट वाले सेंडविच बने हैं फ्रेंट यो गर्मा-गरम सेंडविच को आप सर्फ कीजिए सॉस के साथ में यह घरी चटनी के साथ में इसको आप चाय के साथ सर्फ कीजिए यह बच्चों के लंच बॉक्स में अब हो मनाते हैं तीसरा सेंडविच जो की है तवा में उसेंडविच इसके लिए भी हमने ब्रेट की हैं पर चार बटर को मैंने अपलाई कर दिया है इसके ऊपर अब इसमें हम यहां पर लगाएंगे ग्रीन चट्टी लगा देंगे यह तो अमोमन हर घर में रखी होती है ग्रीन चट्टी अगर आपके पास नहीं तो आप यहां पर सिंपल हरे मिट जहरा दनिया नमक नीबू और जीरा इन स आपर देंगे तरह साम इसको तूसरे वाले ब्रेट इसके ऊपर टमाटो सास को लगा देंगे तो और यह सेंड्विच बनता है ना फ्रेंड से थोड़ा घट्टा-मीठा चटपटा सा सेंड्विच बनके तयार होता है और अब एक ब्रेट स्लाइस के ऊपर हम रख देंगे हैं पर इसकी फीलिंग थी उसको हम रख देंगे ना में बना कर्की की पार अप्लाई कर देंगे इसे हम हम कर देंगे थोड़ा सा करके बादर यहीं आप नियुक्त चाहने ध है और आप चाहें तो उसको एस लेकिन हम बाना रहें तवा सेंडविच तो इसके लिए नहीं पर गरम कर लिया है और उसके उपर डाल देंगे हम थोड़ा सा बटर बटर को हम मैल्ट होने देंगे और इस तरह से चारो तरफ इसको स्प्रैट कर देंगे और जब बटर हमारा गरम हो जाएक तो एक प्रेट की स्लाइस को हम इसके उपर रख देंगे और उसको थोड़ा से हम दबा देंगे आप चाहे तो इसको हाथ से दबा देंगे इसतरह से जो चंबच होता है उससे भी आप इसको दबा सकते हैं इस तरह से दबाने से इसकी नीचे की लेट जो होती है वह बहुत अछे से सिक जाती है कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है उसको क्रिस्पिसी उल जाती है यह और यह उपर के प्लाइस कर देंगे इसको हम अम पलट देंगे यह डेकि ए फ्रेंड़ आ घाना मुह में पानी केश जबर्दस्त हमारा तबा में उ सेंड््ytt बन के तयार हो रहा है इस तना से हम इसको दबा देंगे दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई होने देंगे तभी तो हमाइन सेंड्विच एक दम क्रिस्पी बन के तयार होगा और यह देखी है आप देख रहें फ्रैंड्स के जबर्दस्त हमारा दूसरे तरफ सेंड्विच बन के तयार हो गया है तो इसको हम निकाल लेंगे प्लीट में और इसको भी हम इसी तरह से अच्छे से दबा दबा के फ्राइए कर लेंगे देखिए एक तरफ से अच्छे से फ्राइए हो गया है तो इसको हम इस तरह से टर्न कर देंगे और क्या जबर्दस्त हमारा सैंड्विच बनके तयार हुआ है फ्रेंड्स मेरे तो मुँमें पानी आ गया इसको बनाते बहुत जबर्दस रेसिपी है इसको हम निकालेंगे एक प्लेट में और यह देखिए आप देख रहे हैं हमारा तवा में यह सेंड्विच बनके पिलकुल अच्छे से तैयार हो गया अब आप बताईए आप इसमें जब कौन सी रेसिपी ट्राइए करेंगे अरे एक ने इसमें पूरतना इंसाफ होगी ना तो आप इस तीन मात्राइए को ट्राइए बहुत ही जबर्दस रेसिपी है जब आप लिएर रेसिपी और में ना तौन एक नवीन ऑस थाए कि आ बच्छों की 但 जु होख़ए आप बच्छों की आप लुप बच्श में इगी हम इन एपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे रेसिपी पसंद आती है तो उसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए तो चलते हूं एक नहीं रेसिपी के साथ में फिल मुलाकात होगी इंशालला दौाओं में याद